हेलो एवरिवान वल्कम बग तो माई चैनल आज मैं अप लोग की साथ शेर करने वाली हूँ जन्मस्ठम स्पेशल राधार अनी जी की एक बहुत ही सिंपल सी लोग तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सबसब पहले मॉस्टराइजर और प्राइमर लगा के अपनी स्कीन को पेपर कर लिया है मेक अप के लिए और फिर मैंने यहाँ पे एक फॉरिवर फिफ्टी टू की फांडेशन ले लिया है और मेरी शेड नंबर है 016 और यहाँ पे मैं बहुत ही थोड़ी सी फांडेशन एपलाई किया है अपनी फेस पे क्योंकि मुझे मेक अप बहुत ही लाइट रखना था और इतनी गर्मी में आप जितनी लाइट मेक अप कर सकते हो उतना ही लॉंग लस्टिंग आपकी मेक अप होगी और अप मैंने हाइलाइट के लिए थोड़ी सी कंसिलर यूज किया है अपनी फेस पे और उसे अच्छी तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ और यहाँ पर मैंने एक क्रीम ब्लश यूज किया है और उसे भी अपनी ब्लेंडर की मदद से अच्छी तरीके से ब्लेंड करी हूँ और फिर मैंने मेरी अंडर आय एरिया को सेट करने के लिए थोरी से लूस पाउडर एपलाई किया है ताकि कोई भी क्रीस लाइन ना पड़े और फिर मैं यहाँ पर मेरी क्रीम ब्लश के ओपर थोरी से पाउडर ब्लश एपलाई कर रही हूँ और उसे अच्छी तरीके से सेट भी कर दिया है और क्योंकि मैंने यहाँ पर राधा रानी जी के लुक क्रिएट करने की कोशिश करी हूँ तो इसलिए मैंने एकदम यह थोरी से कंट्रोल अपलाई किया है मेरी फेस पे सिर्फ फोर हेड और चीन पे और नेक्स्ट में बारी आती है आई मेकप की जैसे कि मैंने बताया कि राधा रानी लुक को मैंने बहुत ही सिंपल और सफ्ट रखने की कोशिश किया है तो इसलिए मैंने यहाँ पर सर्फ एक लाइट यलो कलर अपलाई किया है अपलाई किया है और फिर मैंने एक छोटी से विंग लाइनर केट करने की कोशिश करी ताकि कोई हेवी लुक ना आए और मैंने यहाँ पर लास्ट में थोड़ी से हलकी पिंक कलर की एक लिप कलर और थोड़ी से मसकरा लगाई हुई है और फिर मैंने अपनी लुक को कम्प्लीट किया है एक तीलक की साथ क्योंकि राधा रानी की लुक तो तीलक के बिना कम्प्लीट नहीं हो सकती तो आप लोग बताना कि राधा रानी जी के यह लुक मुझ पे कैसी लग रही है अगर अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक और शियर कर देना और अगर आप मेरी चैनल में नहीं हो तो चैनल को ज़रू सब्सकारब करना क्योंकि मैं जो भी अपकमिंग वीडियो नहीं नहीं आप लोगों के लिए ही बनाती हूँ वो आप लोगों के पास जल्दी से जल्दी पहुचे तो मिलेंगे नेक्स वीडियो में राधे राधे